तो चलिए हमने देखा foreign trade and contacts इसमें हमने पढ़ा कि जो हम use कर रहे हैं जो हमारे market में use करने वाली बस्तुएं हैं हम अंदेखे रूप से हम बहुत सारे ऐसे वस्तुओं का use करते हैं जो foreign बस्तुओं हैं जैसे हम Chinese material यूज करते होते हैं हम Japanese material यूज कर रहे हैं हम बहुत ऐसे चीज हैं जो USA से बनके आता है बहुत ऐसे चीज हैं जो दूसरी दूसरी अगलग country से बनके आता है और उसे हम use करते हैं लेकिन हमको यह पता नहीं ही रहता है कि हम यह वस्तुओं जिसका हम use कर रहे हैं वो कर दो कर दो दो unless the California आता है खuis सिह बहुत ईहला ग्योग प्रम जोिंड दो कि भुछ तो स्iez शो कर दो क्साल करूंग स्यूसरी झाल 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 विन्मे! होता है झाल झाल तो ट्रेन छोटी छोटी हाल में स्टॉप थोड़े से रूपती है तो हल मतलब छोटा सा स्टॉप इद तो बोल रहे हैं वो कहां पे रुखते थे या तो वो हल पे रुखते थे या फिर वो इंस मतलब होता है सराई, सराई का मतलब होता है जहां पे रुखने के लिए जेगह बनाया होता है वहाँ पे राजा जो चेत्र, जिस राजा गयत ही रहता है वो अपने वेपारियों के लिए सराय बराती थे और वहाँ पे वो रुपते थे उसका टैक्स देते थे वहाँ पे उन्हें खाने पीने की विवस्था होती थी, आराम करने की विवस्था होती है आज कर होटल पूर रहते हैं पहले सराय होते हैं उन्हीं क्या कहा जाता था? सराय तो सराय में वो लोग रूपते थे, आराम करते थे और उन्हीं खाने भी ने की विवश्था होती थी वो उसका पैसा या टक्स देते थे यहाँ वुधिस्ट मॉनेश्टरी से दूसरे जगाव एक जगाव से दूसरे घृता ने के लिए तो उन ही थोड़ा सा बैठने या आराम करने के लिए मठ वधिस्ट मठ तो वो वहाँ पे क्या करते थे, वहाँ पे यह ब्यापारियों को भी रुखने के व्यवस्था की जाती थे, और उनसे टाक्स लिए जाते हैं, इन दिस वेई, इन दिस वेई, दे वूट सेल देएर आइटम, वो अपना आइटम बेजते थे, इन एचीटी, सहरों में बेजते थे, और आलड वाइन चीप आइटम फ्रॉम देयर, वह सहरों में बेचते थे या फिर अगर गाउं में रुखते थे तो गाउं के पास आस पास बेचते थे और उसी समय वो अपने आइटम भी जैसे कि अगर कॉटन के कोई समान को वो बेच रहे हैं तो वो कॉटन का अगर रा मटेरल उन्हें कहीं से कॉटन मिल जाता है तो वो कॉटन को खरीद भी लेगते थे वो कपड़े बेचते थे और कॉटन खरीदेते थे ठीक है या फिर उन्हें कोई मेटल मिल गया तो मेटल को खरीद लिए और मेटल के जो गहने होते हैं उन्हें क्या करते थे बेचते थे And buy goods and cheap items from there Some trade would choose the sea route And travel to Indonesia, China and Arab country Iran, Africa They would sell their items to the city and buy goods and cheap items from there Some traders, sea route to one place to another place Like Indonesia, China, Arab country, Iran and Africa Even in those days, these people would pay a handsome price to possess imported items बोल रहा है कि इस दोरान, even in those days, इस दोरान जो rich people होते हैं वो, जो rich people होते थे वो इनका अच्छा दाम देते थे एकने क्यों, import शामान का अच्छा दाम देते थे, अच्छे पैसे देते थे The city are a good, sorry, the city are a good profit जो city होते हैं, जो हमने देखा था कि city कौन होते हैं तो जो ये ब्यापारी होते हैं, उनका एक group होता था उनमें जो group का head होता था, वो क्या होता था? city, तो ये जो city होते थे, उन्हें बहुत ही profit होता था, good profit With the money art, they would construct huge houses and temple for their gods कि वो लो आप जो बहुत ज़्यादा profit हो गया, तो वो क्या करते? तो वो क्या करते थे? बहुत बड़ा धर बनाते थे, और अपने गौड को के लिए बड़ी सी मंदिर बनाते थे या फिर जो उनका, जो जिस धर्म के मानने वाले, अगर बहुत धर्म मानने वाले, तो बहुत मठ बनाते थे और अगर वो, क्योंकि उस समय हमारे भारत में सिर्फ हिंदु धर्म ही प्रचलित था, वैदिक धर्म ही प्रचलित था दे वुंग, दे गेव डोनेशन फॉर वधिष्ट अस्तूपा और मॉनेश्ट्री वो डोनेशन देते थे, दान देते थे किसे बौधिष्ट स्तूप को, क्योंकि उस में बौधिष्ट धर्म बहुत ही विक्षित धर्म था, ठीक है, तो उसमें बौधिष्ट स्तूपा और मॉनेश्ट्री, यो मठ थे, उन्हें वो क्या देते थे, मठ को और बौधिष्ट स्त with other country, after Ashoka, बोल रही है, कि क्या, Ashoka के बाद भी हमारा जो दूसरे देश से communication था, दूसरे देश से जो ब्यवसाय हो रहा था, वह हो ही रहा था क्या, the teacher answered, yes, yes, this trade continued, क्या बोला, Ashoka के जाने के बाद भी हमारे देश में जो ब्यवपार है, वह ही रहा था, in fact, it increased later on, बोल रहा है कि, in fact, मतलब, इसके बाद तो हमारे यह और तेशी से बढ़ गया, कैसे बढ़ गया, In the previous chapter, you had read how the rulers of Greece and Iran had conquered some state in the North-Western, तुमने पीछले, जब हमने पीछले चप्टर में देखा था, कि जो हम जो Alexander था, Alexander जो हमारा जो कुछ एरिया को जो व्यास नदी के वेस्ट में था, उस एरिया को उसने conquered किया था, और उसके जो राजत, जो उसके commander थे, वहाँ कुछ एरिया, जो बेस्टर एरिया था, उसको क्या किये थे, वो North-West एरिया को जीता था, तो बोल रहा है कि, जब in the previous chapter, you had read how the rulers of Greece and Iran had conquered some state or in the North state, कि इने ग्रीस और इरान के जो रूलर थे, वो हमारे North-West एरिया को जीत लिये थे, their trades and messenger started coming here, तो उनके ब्यापारी है और उनके राजदूद क्या होगे, हमारे यहाँ आना शुरू कर दिये, coming here, इसके द्वारा आने लगे and Indian trades began going there, और हमारा जो भारत का वेपसाय था, वो इसके द्वारा दूसरे देश में होने लगा, When the Maurya Empire decline, When the, when मतलब जब the Maurya Empire decline, जब Maurya Empire decline हो रहा था, the Sung Dynasty started ruling, Maurya Dynasty के बाद काउनसर डाइस्टी आया, तो Sung Dynasty है, तो जो Sung Dynasty है, तो वो start हो क्या रूल करना, Magad and the South, the Southwahan come to the power, वो रहा है, Magad में, Sung Dynasty ने कमान समाली, और जो हमारा भारत का Southern part है, वहां पे साथवाहन वन्स ने, साथवाहन वन्स बाद, सासन में आया, पावर में आया, During this period, इस period की दवरान, several Greek rulers come and establish their rule in the North West, बोल रहा है कि इसी दवरान, बहुत सारे Greek rulers आये, और उनने North West पे रूल करना सुरू किया, भारत के North West पे क्या करना सुरू किया, रूल करना सुरू किया, Of these Sakas and Kusano were prominent ones, इसमें से Sak और कुशान भी एक थे, The greatest Kusano ruler was Kanishk. आपने सुना होगा Kanishk का नाम, तो Kanishk भी एक क्या था? Kusano Vanshka Sasak था. Kusano Vanshka Sasak, Kanishk था. His empire extended from Amun Daria in Central Asia to Mathura in India. बोल रहा है, जो ये Kusano Vanshka Sasak Kanishk था, उसका शासन अमूदरिया से, जो ये अफगानिस्तान में, Central Asia में अमूदरिया है, वहाँ से भारत के Mathura तक उसका शासन था. Several Central Asian tribes, several कुछ Central Asian tribes invaded from the North West. बोल रहा है कि, कुछ Central Asian tribes थे, बहाँ आक्रमन किये North West भी. कौन किये? जो कुछ Central West, Central West में उस समय बहुत सारे tribes रहा करते हैं. ठीक है? तो उस समय जो tribes थे, Central West Asia में, तो उन्होंने भारत पे, North West पे हमारे अटाइक किया. Their empire was very large. It include part of India, Afghanistan, Iran, Uzbekistan, etc. बोल रहा है कि, their empire, उनका जो सामराज था, बहुत ही बेस्तरित था. उस tribe का और वो कहां तक फैरा हुए था? India, Afghanistan, Iran, Uzbekistan. All this happening lead to an increasing in trade with this country. यह सब किसलिए हो रहा था? तो यह सब अपना अपना ब्यवसाय ब्यापार बढ़ाने के लिए हो रहा था. वो सब एक दूसरे छेतर को जीत रहे थे, कनुकर कर रहे थे. किसलिए? क्योंकि हम अपना ब्यपार ज्यादा से ज्यादा कर सकें और हमें ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट हो सकें. इंडियन ट्रेडर कुड गो तु अल दिस कांट्री विदाओ एनी प्रॉब्लम. सेवरल मॉनेस्ट्री वर इस्टाइबिस तेर वाई ता मॉंक. वो रहा है कि बहुत सारे मॉनेस्ट्री थे. कुछ मॉनेस्ट्री क्याते हैं? वहां मॉंक के द्वारा जो संथ होते हैं, जो बॉद्ध संथ होते हैं, उनके द्वारा इस्टाइबिस किया गया है. और जो Indian traders हैं, जो Indian व्यापाई थे, वो एक जगा से दूसरे जगा, दूसरे कंट्री में बिना किसी दिक्कत के, बिना किसी प्रोब्लम के एक जगा से दूसरे जगा जाती थे तो, there was a route from China to the Mediterranean Sea across Central Asia. This route was used for trading the silk of China. Therefore, it was called the silk route. क्या बोल रहा है? जो हम सिल्क रूट को जानते हैं, एक समय सिल्क रूट बहुत ही विक्षित सम्रित रूट हुआ करता था. उस से क्या होता था? देखे, there was a route from China to Mediterranean Sea. यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह जो चाइना है, यह चाइना से यहाँ सुरू होता है, silk route. और यह जो एरिया है, यहाँ पर अफगानिस्तान, इरान, इराक, यह जो Mediterranean Sea है, तो यहाँ पर बोल रहा है कि, यह जो route है, Mediterranean Sea, Central Asia, यह जो यहाँ से जाते हुए, यह एरिया जो है Central Asia, तो Central Asia को पार करते हुए, Mediterranean Sea में जाते था, और इसके बाद वो एरोप में अपना ट्रेड करता था, इस route बाज यूज ट्रेडिंग सिल्क ऑफ चाइना, चाइना में उश्र में बहुत ही अच्छी क्वालिटी के सिल्क हुआ करते थे, तो यहाँ से यह सिल्क का एक्स, ज इसका नाम क्या पड़ा, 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 इसका नाम क् यह ए जो एरिया था, इसमें जो हमारे अधिश्च थे और अधिश्च मौनेश्टी थे इसन, तो इस ए रूट के थो Central Asia, dedicate the center of Indian trade गखिश्च मोनेश्टây have been found here They show the people here used to travel far and wide for trade and freeze their religion वो ट्रेड भी करते थे और उसके साथ क्या करते थे अपने धर्म का प्रशार भी करते थे अपने धर्म का क्या करते थे प्रशार भी करते थे प्रीज है और आपने देखा होगा कि जो जब तालिवान का अटक होने से पहले जो सेंटरल एसिया था जो अफगानिस्तान उसमें बुद्धें बुद्धी के बहुत बड़े बड़े प्रतिमा पत्थरों को काड़ें प्रныbot siarवेपक बड़े प्रतिमा पत्थरों को फज़ें05 sound क contexts बड़ें के बड़ें। कर एक संदु स्थरों को का अीषर सेला कीवें के डिया थे यह ड़े बड़ें, भज़े हैं, नड़े